हेलो दोस्तों, मैं मनोज सिंह और कॉन्सेप्ट ऑफ इलेक्ट्रिकल में पहले कुछ क्वेश्चन मैं करा चुका हूँ और कुछ और एप्लीकेशन में कराने जा रहा हूँ। तो आइए देखते हैं वो कुछ और एप्लीकेशन या कुछ जो क्वेश्चन आए हुए हैं वो किस टाइप के हैं। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, if 2 metre long conductor has cross sectional area of 0.25 metre square and resistance 5 ohm, find its resistivity. यानी यहाँ पे जो है एरिया जो है वो 0.25 मीटर स्क्वायर दे रखा है आपका और रेजिस्टेंस 5 ओम, लेंथ 2 मीटर, तो R equal to rho L upon A निकाल लीजिए। तो यहाँ से रो अगर आपको निकालना है तो R A upon L, 5, area 0.25 upon 2 metre उसका लेंथ है किसका, कंडक्टर का। तो यहाँ से देखिए फाइव बाई टू और ट्वेंटी, यहाँ हंड्रेड, फाइव, तो five by eight ohm metre resistivity उस वायर की आ जाएगी। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आपको अगर फॉर्मूला याद है तो एकदम से क्वेश्चन हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Condition in Ohm's law is that, यानी ओम्स लॉ की कंडीशन क्या बताई थी। ओम्स लॉ की कंडीशन में मैंने बताया था टेम्परेचर क्या होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए। अगर टेम्परेचर कांस्टेंट होगा तो आर क्या हो जाएगा, कांस्टेंट। तो यहाँ पे जो पॉइंट है वो है the temperature should remain constant, बिल्कुल सही। Ratio of V upon I should be constant, ये बिल्कुल सही। द टेम्परेचर शुड वेरी, ये गलत, और वी प्रोपोर्शनल टू आई सही। लेकिन इसमें जो मेन कंडीशन है उसके बाद सारी चीज़ें अपना आप ही वैलिड हो जाएंगी, वो है टेम्परेचर शुड बी कांस्टेंट। अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो आर कांस्टेंट हो जाएगा, जैसे कि ओम्स लॉ बताता है वी प्रोपोर्शनल टू आई, इसीलिए जो वी प्रोपोर्शनल टू आई है वो लो टेम्परेचर के लिए होता है, हमेशा हाई टेम्परेचर के लिए ओम्स लॉ वैलिड नहीं होता है। दूसरा question, current form of Ohm's law. तो current form of Ohm's law क्या है? सबसे पहला option I equal to V R, गलत, I equal to V by R होता है। दूसरा V proportional to आई, बिल्कुल सही है। तीसरा V equal to I R, ये भी सही है। और लास्ट ऑप्शन है बी एंड सी, तो बी एंड सी बिल्कुल सही है, दो option. Okay, number of electron constituting 1 coulomb of charge is, यानी एक कूलम चार्ज में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। तो देखते हैं एक कूलम चार्ज में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, तो वो है n equal to Q upon E, n equal to Q upon E। तो n number of electron Q charge 1 coulomb है 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन, तो यहाँ से आ जाएगा six point two five into ten की पावर एटीन ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वन बोल्ट, वन बोल्ट किसके बराबर होता है? Joule per coulomb, one watt per ohm, one watt, तो डब वी इक्वल टू होता है डब्ल्यू अपॉन क्यू, तो ये जूल और पर कूलोम, तो ये जूल पर कूलोम के बराबर हो जाएगा वन बोल्ट। ओके, नेक्स्ट है electric current can be classified as, यानी इलेक्ट्रिक करंट कैसे क्लासिफाइड की जा सकती है? तो कंडक्शन करंट, अगर कोई वायर है तो उसमें करंट फ्लो हो जाएगी, ये बिल्कुल सही है। कन्वेक्शन करंट, यानी यहाँ पे अगर कोई टच ना हो दोनों कंडक्टिंग, तो इसके बीच क्या होती है, एयर होती है या कोई और मीडियम, यानी उस मीडियम के थ्रू जो करंट पास होती है उसको क्या बोलते हैं, कन्वेक्शन करंट। दूसरा डिस्प्लेसमेंट करंट, डिस्प्लेसमेंट करंट का मतलब होता है rate change of electric field या चेंज ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण, तो ये तीनों हो जाएंगे all. Point form of Ohm's law is represented by, यानी जो ओम्स लॉ है उसका पॉइंट फॉर्म कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, तो आइए देखते हैं। यहाँ पे जो है J इक्वल टू जो sigma E, J equal to sigma E, इसको हम बोलते हैं पॉइंट फॉर्म, इसी को हम बोल देते हैं vector form of Ohm's law, और यही एक्चुअल लॉ भी है। यही क्या है, actual law of Ohm's law. अगर आप इसको देखें तो J current density I upon A, sigma one upon resistivity, और ई हो जाता है वी अपॉन एल, यानी वोल्टेज और लेंथ ऑफ कंडक्टर। यहाँ से V equal to rho L upon A into I, तो rho L upon, rho L upon A क्या हो जाता है, आर। तो this is corollary of Ohm's law, ये ओम्स लॉ की कोरोलरी है जो इससे मिलके बना है। तो इसको हम स्टैंडर्ड फॉर्म बोलते हैं V equal to I R को, लेकिन actual form J equal to sigma E, इसी को पॉइंट फॉर्म भी बोलते हैं। तो यहाँ पे J equal to sigma E answer हो जाएगा। Potential difference is a quantity, potential difference कौन सी क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी है, क्योंकि potential difference W upon Q हो जाता है। डब्ल्यू क्या है, वर्क है, और क्यू चार्ज, दोनों स्केलर है, तो स्केलर के साथ स्केलर हो जाएगा। ओके, तो ये जो क्वेश्चन है ये मैं आपको और भी कराऊंगा जो आए हुए क्वेश्चन है, तो आप इस वीडियो को देखिए और इस वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलें और शेयर भी करें, क्योंकि शेयर करने और सब्सक्राइब करने और लाइक करने से ये होगा कि जब भी मैं ये वीडियो बनाता हूँ तो ये आपको पहुँच जाएगी और इसे ट्रांसफ़र करें आगे की तरफ ताकि औरों का भी फ़ायदा हो। Okay, thank you very much.